तो आज आ गया थे नए एक्वेरियन शॉप पे अपनी एक्वेरियम के लिए नई मचली लेने के लिए तो यह देखिए गोरामी और यह है टाइगर टेट्रा टाइगर बार और यह पर रहा ब्लू टेट्रा ब्लू गोरामी बहुत सारी फीसेश थी इनके पास अविलेबल त देखिए काईट फीस जिनको पसंद है वह भी यहां से ले सकते हैं बहुत सारी मचली ते चाड़ो तरफ यह मतलब शॉप है जो नहीं खुली यह देखिए टैट्रा गोल्डें टैट्रा जिसको दो हम लोग ग्लोइंग फेश भी बोलते हैं जो फिर आगे चलते हुए हम लोग को तो लेना नहीं था हम लोग को चाहिए था बड़ा बड़ा गोल्ड फिश और यह गोल्डन टेट्रा बहुत ही सस्ते कीमत पे हैं मिल देती मतलब बहुत ही सस्ते और क्वालिटी बहुत ही अच्छी थी और यह ब्लू टाइगर बार यह देखिए जो हम लोग को चाहिए था उपर में यह शार्क फेस और नीचे पूरा गोल्डन फिश सारा हिल्दी और सारा सूपर फिश भड़ा हुआ था तो हमको तो फिर कुछ मॉलीज पैक करवाना था देखिए सारी मॉलीज जो है सारी मतलब अच्छी हाइब्रीड क्वाल बाते करवाते पता ही नहीं चलना था इतीनी तेज थी यह सफिसस की हाथी में नहीं आ रही थी हम तो मतलब एक को चुन पाना बहुत मुस्किल था टैंक का साइज भी कम से कम छे फीट से जाद ही था कैसे तैसे करके हम लोग देखिए कुछ ब्लैक मॉलीज मतलब पकड़े के मतलब लेड़े थे कि हां हम लोग को यही चाहिए और मतलब आप लोग बताइए कि इसमें से कौन सा कलर बेस्टर लग रहा है मुली फिश के लिए और इतना ही नहीं देखिए नीचे वाला मुली तो पकड़ा ही नहीं रहा था उस पर कितना हम लोग किये ट्राइ करके त कोशिस किया बट उससे भी नहीं पकड़ाया देखिए एक प्याड़ और ब्लैक हम लोग ले लिए थे जग में और इसके बाद पता है एक मुली तो पकरते पकरते ही फिर नीचे ही गिर गया था उसको चोट लग गया था लकिन मतलब ठीक था उसको कुछ जाद हालत देखि कि बस इतना ही गपीज और गपीज का स्टॉक इनके पास तो था नहीं इसलिए हम लोग तो आए थे कि गपीज मॉलीज और कुछ गोल्डेन टेट्राज और टाइगर बार लेंगे लेकिन इनके पास गपी का स्टॉक खतम हुआ था तो गोल्ड फिश लिए और दस पेर यह मॉलीज का ले लिए कि मॉलीज अपने पास तो खतम हो गए थी इसलिए फिर अब और श्टॉक आएगा तो अब इस बार गपीज का टैंक से टप होगा लग से तब इसको हम लग ले लिए थे जाकर